नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Hanging man candle के बारे में। देखिए यहाँ पर सीरीज चल रहा है आपके लिए, और कैंडल तो बहुत सारे हैं, पर जो हमारे लिए काम आते हैं, जिनको हम यूज़ करके मार्केट से प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, उतनी ही candlestick pattern की बात करेंगे। सब कैंडल को नहीं देखना है आपको, जो मार्केट में काम करते हैं वही देखना है, तभी आप कर पाओगे, वरना पूरा दिमाग खराब हो जाएगा। जो मैं बता रहा हूँ वो candlestick pattern काम करेगा ही करेगा, लेकिन आपको चार्ट पर बस देखना आना चाहिए, कैंडल पकड़ना होगा। तो ये ग्यारहवा पार्ट है सीरीज का, और चैनल पे प्लेलिस्ट मिलेगा, उसका आप पहले से पार्ट देख ले तो काफ़ी ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। तो फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो दो कैंडल है, एक विक वाला है और एक बिना विक का है। मतलब आप कंफ्यूज ना हो, इसके लिए दो कैंडल ड्रॉ किए गए हैं। दो कैंडल ग्रीन के हैं और दो कैंडल रेड के। तो आपको हैमर की तरह ही दिखेगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसकी जगह प्लेस होती है, जहाँ पर बनता है वहाँ पर हम काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पिछले वीडियो में बताया कि यहाँ पर ओपन होगा और यहाँ पर क्लोज हो जाएगा, और ये इसका हाई रहेगा, वीक नहीं, इसका क्लोजिंग है वही हाई रहेगा, और ये दूसरा कैंडल है उसका वीक है। तो यहाँ पे ओपन होगा और यहाँ पर क्लोज होगा, और यहाँ पर वीक है वहाँ हाई रहेगा। दोनों कैंडल का यहाँ पर लो रहेगा, और इसका ये जो बॉडी है आपको दिख रहा है वो सेवेंटी से थर्टी परसेंट उसका बॉडी रहेगा, और उसका वीक या शेडो बोलते हैं वो सेवेंटी से एटी परसेंट रहेगा। यह ग्रीन कैंडल है। अब रेड कैंडल की बात करते हैं। यहाँ पर वीक वाला है और बिना वीक वाला है। रेड कैंडल जो होती है वो ऊपर से शुरू होती हो और नीचे यहाँ पर क्लोज होती है। तो ये ओपन हो गया और इसका एक क्लोज हो गया, और यहाँ पर वीक नहीं है इसलिए इसका हाई क्लोजिंग होगा। और दूसरी कैंडल है जो वीक वाली, ऊपर से ओपन होती है, मतलब ऊपर से ओपन होगी रेड कैंडल और नीचे क्लोज होगी। यहाँ पर वीक है वो इसका हाई रहेगा, और इसका भी बॉडी ट्वेंटी से थर्टी परसेंट रहेगा, और ये बड़ा शेडो रहेगा जो सेवेंटी से एटी परसेंट रहेगा। और हैमर कैंडल के जैसे ही यहाँ पर कलर मैटर नहीं करता, यहाँ पर जो प्लेस है, स्थान है, वो मैटर करता है कि किस स्थान पर ये कैंडल बनती है, तब हम बाय कर सकते हैं। और इसका टाइम फ्रेम सब टाइम फ्रेम पे चलेगा, मतलब एक दिन, एक घंटा, पंद्रह मिनट, पाँच मिनट, तीन मिनट और एक मिनट भी, एक मिनट पर भी बनता है, लेकिन एक मिनट पर ज़्यादातर स्कैल्पिंग की जाती है। तो सभी टाइम फ्रेम पर ये कैंडल work karta hai और मंथली कैंडल पर भी आप देख सकते हो। तो इसका यही टाइम फ्रेम होगा, इसका टाइम फ्रेम यही होता है। तो अब बात कर लेते हैं ये बनना कहाँ चाहिए। हैमर कैंडल में हमने बताया था कि एक डाउन ट्रेंड आना चाहिए और सपोर्ट पे हैमर बनती है, फिर मार्केट वहाँ से रिवर्स होगा। तो यहाँ पर इसका उल्टा है, एक अप ट्रेंड आना चाहिए, वहाँ पर Hanging man candle बनती है। तो वहाँ पर दूसरी जो रेड वाली कैंडल है वो Hanging man candle को क्रॉस करते ही, मतलब लो को क्रॉस करते ही हमारी एंट्री हो जाएगी। मतलब Hanging man candle को क्रॉस करते ही हमारी यहाँ पर एंट्री हो जाएगी और यहाँ पर हमारा stoploss होगा। मतलब ये कैंडल भी हैमर जैसी ही है, फर्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पे अप ट्रेंड आना चाहिए और हैमर में डाउन ट्रेंड आना चाहिए। तो यहाँ पर अप ट्रेंड आना चाहिए और Hanging man बनती है तो वहाँ पर हम एंट्री कर लेंगे। तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पर Hanging man बना है तो हमारी एंट्री हो जाएगी। और ये सब आपको चार्ट पर धीरे धीरे समझ में आएगा और चार्ट पर धीरे धीरे आपको ये सब कैंडल आइडेंटिफाइड करना आ जाएगा। और जो हम मार्केट की जो लैंग्वेज है वहीं पर बात करते हैं, किसी स्ट्रेटजी की बात नहीं करते हैं। मार्केट में जो मार्केट की लैंग्वेज है, जो चार्ट पर दिखता है वही की हम बात करते हैं और चार्ट पे काम करके ही हम प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। स्ट्रेटजीज के चक्कर में आप मत पड़िए, वो काम करेगा या नहीं करेगा वो तो मुझे पता नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो मार्केट की लैंग्वेज है वो candlestick pattern है, चार्ट पैटर्न है, ट्रेंड लाइन है, वही काम करता है और वही आपको सिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर पार्ट टू पार्ट आप वीडियो देखते रहिए ताकि आपको अच्छे से समझ आए और सभी candlestick pattern के बारे में हम बात करेंगे बारी बारी से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक अप ट्रेंड आया हुआ है और यहाँ पर Hanging man candle का फॉर्मेशन हुआ है और फिर मार्केट रिवर्स हो जाती है। तो यहाँ पर भी हमारी एंट्री stoploss हो जाएगा और वन इस टू टू का रेशियो हमें आसानी से मिल जाएगा। तो ऐसे ही होता है Hanging man candle का फॉर्मेशन। तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इसका टाइम फ्रेम क्या होता है और कहाँ पर बनता है और कहाँ पर हमें एंट्री करना है, stoploss लगाना है। ऐसे ही इसका फॉर्मेशन होता है। और आपको बता दिया कि वन डे, एक घंटा, पंद्रह मिनट, पाँच मिनट और तीन मिनट पर यह प्ले किया जाता है। मतलब जो टाइम फ्रेम होता है चार्ट का उस पर ये प्ले किया जाता है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।